गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हम स्टडी कर रहे हैं chapter 9 force and laws of motion. Last lecture में हमने बात की थी बैलेंस एंड अनबैलेंस्ड फोर्स की, और आज का हमारा टॉपिक है first law of motion. By observing the motion of object on an inclined plane, Galileo deduced that object move with a constant speed with no force act on them. तो गैलीलियो ने ऑब्जर्व किया मोशन को बहुत सारे ऑब्जेक्ट में, आ, ऐसा ऑब्जेक्ट जो एक इंड्यूस्ड प्लेन में मूव कर रहा है कांस्टेंट स्पीड के साथ, उन्होंने बताया कि उसमें कोई भी फोर्स एक्ट नहीं हो रहा है। He observe that when a marble roll down an inclined plane, उन्होंने बताया कि जब कोई एक मार्बल को एक इंक्लिन्ड प्लेन में, जैसा आपको फिगर, अ, 9.5 में दिया गया है, ऐसे में, अ, अगर किसी को मार्बल को रोल डाउन किया जाता है, इट्स वेलोसिटी इंक्रीजेज। तो सबसे पहले क्या होता है, उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती है, जैसे चैप-, ए वाले डायग्राम में आपको देख, दिख रहा है, ठीक है। In the next chapter you will learn that the marble fall under the unbalanced force of gravity as it rolls down and attain a definite velocity by the time it reaches the bottom. ठीक है, अगले जो चैप्टर है ग्रेविटेशन, उसमें आप पढ़ोगे कि कोई, कोई भी ऑब्जेक्ट जो फ्रीली फॉल हो रही है under under the force of gravity, तो वो क्या करती है, वो एक डेफिनेट वेलोसिटी को क्या करती है, अटेन करती है जब वो बॉटम सरफेस में पहुँचने वाली होती है। ठीक है, its velocity decreases when it climb up as shown in figure 9.5 B. और जैसे जैसे ऑब्जेक्ट नीचे से ऊपर की ओर दोबारा जब जाएगी, तो जब वो अपर सरफेस में पहुंचेगी तो जो उसने वेलोसिटी अटेन की थी वो क्या हो जाएगी, तब सबसे कम हो जाएगी। ठीक है, so a marble resting on an ideal friction plane including on both side. तो जब किसी ऑब्जेक्ट को या किसी मार्बल को ऐसे प्लेन में, आ, मूव करवाया जाता है तो क्या करती है वो, आ, जो फ्रिक्शनलेस प्लेन है उसके दोनों साइड में वो लगातार क्या करती रहती है, मूव होती रहती है। Galileo argued that when the marble is released from left it would roll down the slope and go up in the opposite side of the same height for from which it is released.
गैलीलियो ने बताया कि जब किसी मार्बल को ऐसे प्लेन में जहाँ पर फ्रिक्शन बिल्कुल ज़ीरो होता है, ये जितनी हाइट से हम उसे मूव करवाते हैं उतनी ही हाइट में वो ऊपर भी जाती है। इस बात को गैलीलियो ने सबसे पहले बताया। If the inclinations of the plane of both side are equal, अगर क्या हो कि जो इंक्लिनेशंस हैं, जो ऊंचाई है दोनों प्लेन की, वो इक्वल हों, then the marble will will climb the same distance at it covered while rolling down. तो जब वो नीचे की ओर आएगा तो वो उतनी ही डिस्टेंस को कवर की करेगा जितने से उसे रिलीज़ किया गया है। If the angle of inclination of the right side plane were gradually decrease, अगर हम जो एंगल है इसको हम और घटा दें, ठीक है, अगर हम इसे और घटा दें इस एंगल को, तो क्या होगा? Then the marble would travel further distance till it reaches the original height. तब वो उसको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा अपनी जो ओरिजिनल हाइट है उस तक आने के लिए। If the right side plane were ultimately made horizontal, अगर उस जो क्या है उस प्लेन को, राइट साइड की प्लेन को अगर अल्टी अलग अचानक से हॉरिजेंटल कर दिया जाए, तब क्या होगा, that it the slope is reduce to zero. तब जो जो उसका स्लोप है वो क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तब marble would continue to travel forever trying to reach the same height that is reached released from. तो क्या होता है, मार्बल लगातार मूव करते रहेगा ज़मीन में, आ, जितनी हाइट से उसे छोड़ा गया है उतनी हाइट को पहुँचने और उतनी हाइट को कवर करने के लिए वो लगातार क्या करते रहेगा, मूव होते रहेगा। The unbalance force on the marble in this case is zero. तब उसमें जो अनबैलेंस फोर्स लगा है वो क्या होगा, वो जीरो के बराबर होगा, क्योंकि हमने अचानक से आ, उसका स्लोप क्या कर दिया है, जीरो कर दिया है। तो अगर हम इस हाइट से वो रिलीज़ हुआ था तो इस हाइट को लेने के लिए वो लगातार क्या होगा, आगे की ओर मूव होते रहेगा, जबकि इसमें कोई भी फोर्स क्या होगा, नहीं होगा, ठीक है।
It it thus suggests that an unbalanced force is required to change the motion of the marble. तो यहाँ पर क्या हमें सजेस्ट किया जाता है कि हम अगर उस मार्बल को की जो force वाली या जो उसकी मोशन वाली जो स्टेज है उसको अगर हम चेंज करना चाहें तो हमें क्या चाहिए यहाँ पर एक्सटर्नल अनबैलेंस Force चाहिए, ठीक है। But no net force is needed to sustain the uniform motion of the marble. और ऐसे, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है हमें यूनिफॉर्म मोशन की। आ, नहीं, हाँ, यहाँ पर कोई Force की ज़रूरत नहीं है। अगर हम उस जो यूनिफॉर्म मोशन से मूव कर रहे हैं मार्बल, उसकी स्पीड को हम लगातार वही बनाए रहें तो हमें कोई बाहर से एक्सटर्नल Force की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। The practical situation is difficult to achieve a zero unbalance force. लेकिन क्या होता है कि ऐसी कंडीशंस अगर हम प्रैक्टिकल या प्रैक्टिकली या फिर अपने जो डेली रूटीन में देखें तो वो काफ़ी कम दिखाई देती है। This is because of the presence of the frictional force. और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि फ्रिक्शनल Force जो हमेशा प्रेजेंट रहता है किसी भी सरफेस में, और वो क्या करता है, acting opposite to the direction of motion. वो मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में लगने वाला एक Force है। तो कोई भी ऐसी कंडीशंस जहाँ पर जीरो अनबैलेंस Force लगे वो लाना थोड़ा क्या होता है, कठिन काम होता है। This is practice Thus, in practice of marble stop after traveling some distance, the effect of the friction, frictional force may be minimized by using a smooth marble and a smooth plane and providing a lubricant on top of the planes. तो ऐसा कंडीशन लाने के लिए जो एक्सपेरिमेंट हमने किया, हमें क्या चाहिए होगा, एक फ्रिक्शन, फ्रिक्शनल, आ, एक ऐसा स्मूथ मार्बल चाहिए होगा जो बिल्कुल, जिसमें बिल्कुल भी रफ सरफेस ना हो, और एक ऐसा प्लेन भी चाहिए होगा जो बिल्कुल स्मूथ हो, जिसमें फ्रिक्शनल Force क्या हो, बिल्कुल जीरो हो, ठीक है। Newton further situated Galileo idea on force. अब क्या हुआ, जो न्यूटन साइंटिस्ट थे उन्होंने गैलीलियो के इसी आइडिया को, किस आइडिया को, अनबैलेंस Force वाले आइडिया को उन्होंने क्या किया, अ, force and motion and presented three fundamental laws that govern the motion object, motion of objects. तो उन्होंने मोशन और Force को लेकर के थ्री लॉज को यहाँ पर उन्होंने अपने दिए।
जो क्या करते हैं, गवर्न करते हैं जितने भी मोशंस किसी भी ऑब्जेक्ट में दिखाई देते हैं। These three laws are known as Newton's law of motion. और इन्हीं लॉज को क्या बोला जाता है, इन्हीं लॉज को बोला जाता है Newton's law of motion. The first law of motion is said as, जो फर्स्ट लॉ है मोशन का वो क्या है, an object remain in the state of rest और of uniform motion in a straight line unless compelled or change that state by an applied force. काफ़ी ज़्यादा टफ लैंग्वेज में दिया है, फिर भी समझने की कोशिश करते हैं। एन ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट जो है वो रहेगा स्टेट ऑफ रेस्ट में या फिर रेस्ट की स्टेज में या फिर यूनिफॉर्म मोशन की, इन अ स्ट्रेट लाइन, किसी सरल रेखा में, अनलेस जब तक उसे क्या नहीं किया जाए, compelled to change that state by an applied force, एक बाह्य फोर्स के द्वारा, एक एक्सटर्नल फोर्स के द्वारा जो उसकी कंडीशंस हैं उसको कंपेल ना किया जाए, उसे चेंज ना किया जाए, तब तक वो अपनी इनिशियल स्टेट में ही रहेगा। ठीक है, अगर हम इस डेफिनेशन को दूसरे वर्डों में बोलना चाहें तो हम बोलेंगे any object remain in the state of rest और uniform motion in a straight line path unless और until any external force applied on it. ठीक है, थोड़ा सा सिंपल हो जाएगा। Any object remains in a state of rest और यूनिफॉर्म मोशन अनलेस और अनटिल, ठीक है, तब तक जब तक क्या ना हो, any external unbalance force applied on it, जब तक कोई एक बाह्य अनबैलेंस फोर्स उसमें अप्लाई न किया जाए। या फिर in other words all object resist a change in their state of motion. तो दूसरे शब्दों में अगर हम बोलें तो हम ये भी बोल सकते हैं कि जितने भी ऑब्जेक्ट हैं वो क्या करते हैं, वो रजिस्ट करते हैं, विरोध करते हैं a change in their state of motion और रेस्ट। वो अपनी जो स्टेट है उनकी मोशन की या फिर रेस्ट की, उसमें चेंज होने से वो क्या, उसका क्या करते हैं, विरोध करते हैं। In a qualitative way the tendency of undisturbed object undisturbed object to say stay at rest और to keep moving with the same velocity is called inertia. तो यहाँ पर एक अगर हम इस जो प्रॉपर्टी है ऑब्जेक्ट की रजिस्ट करने की, उसके इनिशियल जो स्टेट है रेस्ट या मोशन की उसमें, तो उसको हम क्वांटिटी वे में एक टर्म के द्वारा डिफाइन करते हैं और वो क्या है? इनर्शिया। और इनर्शिया क्या कहते हैं, किसे बोलते हैं अगर हम कहें तो इनर्शिया बोलते हैं the tendency of resisting और opposing any change in the initial state of rest और motion of any object. तो किसी भी ऑब्जेक्ट की जो इनिशियल स्टेट है उसमें चेंज होने से जो आ, कि चेंज होने का जो अपोज करने वाली टेंडेंसी है उसको क्या बोलते हैं? इनर्शिया बोलते हैं। This is why the first law of motion is also known as the law of inertia. तो इस वजह से जो फर्स्ट लॉ ऑफ motion है न्यूटन का, उसको लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोला जाता है। ठीक है, हमने डेफिनेशन पढ़ी पहले, उसमें हमने पढ़ा कि एनी ऑब्जेक्ट रिमेन्स, कोई भी ऑब्जेक्ट रहती है तब तक in a state of rest और यूनिफॉर्म मोशन, अपनी रेस्ट की स्टेज में या फिर यूनिफॉर्म मोशन की स्पीड में तब तक रहती है जब तक कि कोई एक्सटर्नल अनबैलेंस फोर्स उसमें अप्लाई न किया जाए। तो इसका मतलब ये है कि जो ऑब्जेक्ट है वो अपनी इनिशियल स्टेट को बनाए रखना चाहती है, उसमें वो चेंज करने का अपोज करती है और इस अपोज करने वाली प्रॉपर्टी को ही हम क्या बोलते हैं, उसकी उसकी इनर्शिया बोलते हैं। तो इस वजह से जो हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ motion है उसको क्या भी बोला जाता है, लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोला जाता है। तो आज का लेक्चर यहीं पर कंप्लीट होता है, इससे आगे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.